How are you? I hope all of you are fine. चलो बच्चों, आज मैं आपको टॉयज़ के बारे में बताऊंगी। टॉयज़ किसको कहते हैं? यस, खिलौनों को टॉयज़ कहते हैं। और आप तो सब जानते हो कि खिलौनों को ही टॉयज़ कहते हैं। और ऐसे कौन बच्चा होगा जिसे खिलौना पसंद ना हो? हो ही नहीं सकता कि आप सबके पास खिलौना यानी टॉयज़ ना हो और आपको खेलना भी पसंद ना हो, है ना? क्योंकि बच्चों का फ्रेंड जो होता है वो कौन होता है? टॉयज़। आप जब अभी आप बहुत छोटे हो, अभी स्कूल बंद है, तो हमारे कोई दोस्त नहीं होते, है ना? तो हम टाइम किसके साथ स्पेंड करते हैं? अपना टाइम किसके साथ हम लोग शेयर करते हैं? अपने खिलौनों के साथ, यानी कि अपने टॉयज़ के साथ हम लोग अपना टाइम जो है स्पेंड करते हैं। तो चलो आज हम सब कुछ ऐसे ही खिलौनों के नाम इंग्लिश में जानें जो हम तो खेलते हैं उनके साथ, बट उनके नेम नहीं जानते। तो चलो मैं आपको आज हेल्प करती हूँ और बताती हूँ। Let's start. First में क्या है बेटा? T E double D Y, teddy. T E double D Y, teddy, जिसे हम लोग टेडी बेयर भी कहते हैं। बट अभी आप बहुत छोटे हो, इसीलिए स्पेलिंग आपको शॉर्ट में दिया गया है टेडी, जिसे आप सब भालू भालू भी कहते हैं, है ना? और टेडी ऑलमोस्ट जो है वो भालू की तरह देखने में ही होता है। और आप स्क्रीन में देख सकते हो, आपको मैंने पहचानने के लिए एक टेडी का पिक्चर भी लगाया है, है ना? तो इसे क्या बोलते हैं? Teddy, T E double D Y, teddy. और ये भी एक खिलौना है जिसके साथ हम लोग खेलते हैं। और देखोगे कि जब आपका बर्थडे होता है या फिर कहीं आप जाते हो किसी के घर घूमने, तो हमें गिफ्ट में भी ये टेडी मिलता है और हम बहुत शौक से इसे घर में सजा कर रखते भी हैं, है ना? रखते हो? आपके घर में है? गुड। किसी के पास रेड कलर में होगा, किसी के पास येलो कलर में होगा, किसी के पास क्रीम कलर में होगा, बट टेडी सबके पास होगा, है ना? तो ये भी एक खिलौना है जिसके साथ हम लोग खेलते हैं। चलिए नेक्स्ट देखें क्या है। D O double L, doll. Doll को हिंदी में गुड़िया कहते हैं। और गुड़िया किसके पास नहीं होगा? स्पेशली गर्ल्स के पास तो डॉल होंगे ही, क्योंकि उन्हें डॉल के साथ खेलना बहुत पसंद है, है ना? गर्ल्स लोग जब कहीं बाहर जाती हैं मेले में घूमने या फिर आ, कभी मार्केट में, तो वो मम्मी पापा को कहते हैं कि मेरे लिए मम्मा एक डॉल खरीद के लाना, यानी गुड़िया, जिसके साथ हम खेल सके।
है ना? तो डॉल को क्या बोलते हैं? गुड़िया D O double L doll. चलिए नेक्स्ट देखें क्या है बेटा। B A T bat. Bat को हिंदी में बल्ला कहते हैं। बॉयज़ को, बॉयज़ के पास तो ये ज़रूर होगा क्योंकि बैट से खेलना बॉयज़ को बहुत ही पसंद होता है, क्योंकि बैट एंड बॉल से ज़्यादातर बच्चे यानी बच्चों में सब आते हैं, बट स्पेशली बॉयज़ को खेलना बहुत पसंद होता है बैट के साथ। और अभी तो चारों तरफ कोरोना वायरस है तो हम लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, तो हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, अपने फैमिली के साथ, अपने भाई बहन के साथ घर में ही खेल रहे हैं, है ना। और आप भी सब घर में ही खेलना, अभी बाहर नहीं निकलना। तो बैट को हिंदी में बोलते हैं बल्ला, और स्पेलिंग क्या होगा बैट का बेटा? B A T bat. Okay, चलिए नेक्स्ट देखें क्या है। Ball, B A double L ball. Ball तो बैट का बेस्ट फ्रेंड है, है ना। बॉल जो है वो अधूरा है बिना बैट के। उसके साथ जब भी आप देखोगे बैट जिसके पास है उसके पास बॉल ज़रूर होगा, है ना बेटा, आपके पास भी ज़रूर होगा। बॉल को हिंदी में गेंद बोलते हैं, B A double L ball. और ये छोटा सा बॉल है जि, जिसके साथ हम लोग बैट के साथ इसको लेते हैं, खेलते हैं। एक और बड़ा बड़ा सा बॉल होता है जिसे हम लोग फुटबॉल कहते हैं। इसको देखो मैंने स्क्रीन में दिखाया है, ये भी एक बॉल है बट इसे हम लोग फुटबॉल कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसको पैरों से किक करके खेला जाता है, पैर से हम लोग मारते हैं, इसीलिए इसे फुटबॉल कहते हैं, है ना। तो बॉल का स्पेलिंग क्या होगा? B A double L ball. चलिए नेक्स्ट देखें क्या है। Drum, D R U M drum. Drum को आ, क्या बोलते हैं? एक किस्म का ये ढोल होता है, बजता है। आप देखोगे कि जहाँ पे बहुत सारे खिलौने सेल होते हैं, टॉयज़ का स्टोर होता है, वहाँ पे एक मंकी बैठकर इसको बजाता भी है, है ना। कहीं कहीं मंकी होते हैं, कहीं पे बे होते हैं, इसे बजाते हैं। देखो दो स्टिक भी रखा हुआ है जिसके हेल्प से ये बजता है। और ड्रम को क्या बोलते हैं? ढोल भी बोलते हैं, है ना। आपके पास भी होगा। बचपन में जब बच्चे रोते हैं तो ड्रम को बजाकर उसे शांत किया करते थे। I hope कि आप भी जब छोटे होंगे तो आपके पास भी होगा, आपकी मम्मा आपके लिए ज़रूर खरीदी होंगी। ड्रम का स्पेलिंग क्या होगा बेटा? D R U M drum. Okay, now चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। यस, टॉय कार, यानी कि सबका favourite toys, T O Y C A R, toy car. Toy car यानी कार तो एक होता ही है जो कि हम सब व्हीकल के तौर पे उसका यूज़ करते हैं, कहीं आते जाते हैं, बट ये टॉय यानी खिलौनों वाला कार है जो कि सबके पास होगा, बॉयज़ के पास तो स्पेशली होगा, है ना। किसी के पास येलो कलर, किसी के पास रेड कलर, किसी के पास ब्लैक कलर, किसी के पास रिमोट कंट्रोल और किसी के पास ये चाबी वाली कार ज़रूर होंगी, है ना। कोई कोई रिमोट कंट्रोल से चलता है, कोई कोई जो है बैटरी से चलता है और कोई कोई चाबी देने से उस पर अगर आप कीज से ऐसे आप अगर उसे करोगे तो वो कीज से भी चलता है, पुश करने से भी चलता है। तो ये सारे क्या हैं बेटा, टॉय कार हैं जो कि आपके पास ज़रूर आपके घर में होगा, जिसके साथ आप सब खेलते हो, टाइम स्पेंड करते हो। चलिए now next देखें क्या है, ट्रेन। ट्रेन, टॉय ट्रेन। आप सोचोगे ट्रेन, ट्रेन कैसे खेलने वाली चीज़ हो सकती है मैम? ट्रेन बेटा वो नहीं, ये टॉय ट्रेन है जिसे हम लोग खिलौनों वाला ट्रेन कहते हैं। देखो इसमें भी ट्रैक बने होते हैं, छोटे-छोटे डब्बे होते हैं, सामने इंजन होता है और वो ट्रेन एक दूसरे से लगी हुई होती है। और फिर इसे अगर आप चाबी दोगे या फिर बहुत सारे अभी के ज़माने में तो सारे रिमोट से चलते हैं, है ना। तो इसे टॉय ट्रेन कहते हैं, T O Y T R A I N, toy train, जो कि खिलौनों वाला ट्रेन कहते हैं। I hope किसी किसी के पास ये ट्रेन होगा। मैम भी बहुत छोटी थी ना तो मैम के पास भी था, क्योंकि मुझे बहुत पसंद था टॉय ट्रेन। चलिए नेक्स्ट देखें क्या है, top, T O P top. Top means होता है लट्टू, जिसके साथ आप सब खेलते हो, है ना। लट्टू ऐसा होता है ना, आप छोड़ दोगे अगर नीचे फर्श पे तो वो डांस करने लगती है, वो गोल गोल घूमता है, है ना, गोल गोल वो स्पिन करता है, गोल गोल घूमता है। इसे हिंदी में लट्टू बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं टी ओ पी टॉप। चलिए नेक्स्ट देखें क्या है, K I T E kite. Kite भी एक खिलौना है क्योंकि आप इसके साथ खेलते हो। जब आपके पास ये काइट होगा भी, पतंग जिसको हम लोग बोलते हैं, आसमान में उसको उड़ाते हैं ना, और जब ये आसमान में उड़ता है तो हम लोग को बहुत खुशी होती है और कहते हैं देखो मेरा जो पतंग है कितना ऊंचा गया, कितनी दूर तक जा रहा है मेरा पतंग, है ना। तो काइट को क्या बोलते हैं, पतंग। और स्पेलिंग क्या होगा बेटा, K I T E kite. Okay, चलिए नेक्स्ट देखें क्या है, puzzle, P U double Z L E puzzle. और पज़ल तो ज़रूर खेलना चाहिए बेटा। पज़ल एक ऐसा गेम, ऐसा टॉयज़ है जिनसे, जिसके खेलने से हमारा जो ब्रेन है वो बहुत ही शार्प होता है, है ना। पज़ल को सॉल्व उन्हीं लोग करते हैं जिनका कंसंट्रेशन लेवल बहुत अच्छा होता है। तो मैं चाहूँगी कि आप सब पज़ल के साथ ज़रूर खेलो, क्योंकि इससे क्या होता है, आपका ब्रेन बहुत शार्प होगा। अब सोचोगे कि पज़ल खेलने से कैसे मैम ब्रेन शार्प होगा। देखो ये पज़ल को सॉल्व किया जाता है। जैसे देखो यहाँ पे सारा बिखरा हुआ टुकड़ा पड़ा होता है और हमें एक दिया होता है पिक्चर की इसको इस तरीके से बनाना है। तो आपको सारे टुकड़ों को इस तरह से सजा कर आपको वहाँ पे लगाना होगा, जैसे उस पिक्चर में दिया है डिटो आपको वैसे ही वहाँ पे उसको बनाना है। तो है ना, बहुत ही ब्रेन वाली काम। इसीलिए मैं कहूँगी कि आप सब पज़ल के साथ ज़रूर खेलो। अभी कोरोना वायरस है तो जब पढ़ाई कंप्लीट हो जाए तो पज़ल के साथ टाइम स्पेंड करो, इससे आपका ब्रेन जो है बहुत शार्प होगा और कंसंट्रेशन लेवल भी आपका बहुत अच्छा रहेगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और मैं चाहूँगी कि जो भी आप टॉयज़ नेम मैंने आपको दिखाया वीडियो में उसे आप लर्न करें और अपनी कॉपी में से राइट करेंगे। आशा है आप सबको ये वीडियो देखकर बहुत ही अच्छा लगेगा। Tata, bye bye and take care.